जय भगवान नित्यानंद। नित्य यानी हमेशा और आनंद यानी सुख दुख से परे उस आनंद की स्थिति में रहना। जो सदा आनंद की स्थिति में रहते हैं वो है Nityanand. प्यारे मित्रों, बहुत ही प्रेम और सम्मान से मैं आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं इस दिव्य वीडियो में। ये वीडियो बहुत खास है। आज हम महासिद्ध Param Guru साक्षात परमात्मा स्वरूप भगवान नित्यानंद की पृथ्वी पर अवतरण और उनका नाम Nityanand कैसे पड़ा, इसकी कथा को सुनेंगे और जानेंगे। भगवान नित्यानंद, जिन्हें स्वामी नित्यानंद के नाम से भी जाना जाता है, भारत के एक महासिद्ध गुरु और संत हुए। सन अठारह सौ सत्तानवे के समय में भगवान नित्यानंद मानव शरीर धारण कर पृथ्वी पर केरल के कोड़िकोड में स्थित तुनेरी गांव नामक एक छोटे से गांव में अवतरित हुए। उनका आगमन बहुत ही रहस्यमय था और इसका कोई सटीक रिकॉर्ड नहीं है। स्वयं भगवान ने भी इस विषय को कभी महत्व नहीं दिया। जब भी उनसे उनके जन्म के बारे में पूछा गया तो उन्होंने बस यही कहा, दो कौवे आए, दो कौवे उड़ गए। हालांकि वंशजों के इतिहास से एक कहानी का पता चलता है जिनका वर्णन भगवान जी के शिष्यों ने किया है। आइए हम सब मिल के सुनते हैं भगवान नित्यानंद के पृथ्वी पे अवतरण के इस कहानी को। 19वीं शताब्दी का अंत हो चला था जब परमेश्वर वो नित्य आनंद इंसान बन इस धरा पर प्रकट हुए। केरल के कोड़िकोड जिले में स्थित क्विलेंडी गांव में एक वृद्ध दंपत्ति चथु नैयर और उन्नी अम्मा नैयर रहते थे। एक दिन उन्होंने खुद को एक रहस्यमयी घटना के केंद्र में पाया। उन्हें क्विलेंडी के पास तुनेरी गांव के शांत जंगलों में एक बच्चा मिला। हालांकि वे गरीब थे और उनके अपने बच्चे थे, फिर भी उन्होंने इस बच्चे को गोद लिया और उसका नाम रमन रखा। रमन उनके जीवन में एक अचानक आई उम्मीद की किरण बन गया। जैसे जैसे वह बच्चा बड़ा हुआ, उसमें आध्यात्मिकता की गहरी भावना उत्पन्न होने लगी, जो सामान्य से परे नियति की ओर इशारा करती थी। हालांकि जीवन की कठिनाइयों ने उस जोड़े पर अपना प्रभाव डाला। जब युवा रमन छह साल की उम्र में पहुंचा, तब तक चथु नायर ने अंतिम सांस ले ली थी, जिससे उन्नी अम्मा नाजुक स्थिति में थी। अपने स्वास्थ्य और परिस्थितियों की सीमाओं को महसूस करते हुए उन्नी अम्मा ने एक दिल दहला देने वाला निर्णय लिया। निस्वार्थ प्रेम का परिचय देते हुए उसने रमन की देखभाल का जिम्मा अपने मकान मालिक श्री ईश्वर अय्यर नामक एक अच्छे वकील को सौंप दिया। एक साधन संपन्न व्यक्ति जिसके पास विशाल कृषि भूमि थी और जिसका दिल बेसहारा लोगों को गले लगाने के लिए काफी उदार था। ईश्वर अय्यर ने खुली बाहों के साथ रमन का अपने घर में स्वागत किया। ईश्वर अय्यर ने, जिनकी पहले से ही एक बेटी और तीन बेटे थे, खुशी खुशी रमन को अपने परिवार में शामिल कर लिया। अपने बचपन में भी भगवान नित्यानंद असामान्य रूप से उन्नत आध्यात्मिक स्थिति में थे, जिससे यह विश्वास पैदा हुआ कि वह जन्म से ही बुद्ध थे। छोटा रमन दयालु ईश्वर अय्यर की देखरेख में बड़ा हुआ। लगभग तेरह वर्ष की आयु में रमन को ईश्वर अय्यर के साथ एक आध्यात्मिक यात्रा पर ले जाया गया। बनारस की यात्रा के बाद रमन ने अपने पालक पिता को एक आश्चर्यजनक बयान दिया। उन्होंने कहा कि वह केरल वापस नहीं लौट पाएंगे क्योंकि उन्हें आगे उत्तर का दौरा करना होगा। रमन को समझाने में असफल होने के बाद निराश अय्यर अकेले ही वापस लौट आए, लेकिन रमन के एक उत्साहजनक वादे के साथ कि वह सही समय पर उनसे मिलने आएंगे। वहां से रमन ने हिमालय का दौरा किया और वहां रहे और ऐसा माना जाता है कि उन्होंने श्रीलंका, बर्मा, सिंगापुर आदि कई अन्य देशों का भी दौरा किया। कई साल बीत चुके थे और ईश्वर अय्यर अपनी बेटी की शादी कर रहे थे और अपने प्रिय रमन के लिए तरस रहे थे। उन्हें आश्चर्य हुआ जब रमन ठीक समय पर विवाह के अवसर पर पहुंच गए। ईश्वर अय्यर बीमार पड़ गए और उन्हें पता था कि उनके पास गिने चुने दिन बचे हैं। निधन से पहले उन्हें एक प्रबल आशा थी अपने इष्ट देवता सूर्य नारायण, सूर्य देव के दर्शन पाने की। रमन को इसकी जानकारी थी और एक दिन उन्होंने अपने पालक पिता को सूर्य देव की दिव्य दृष्टि प्रदान की। परम आनंद का अनुभव करते हुए अत्यंत संतुष्ट ईश्वर अय्यर ने कहा, Nityanand, Nityanand, आप मेरे लिए शाश्वत आनंद लेकर आए हैं। आप Nityanand हैं। आप दुनिया में शाश्वत आनंद लाएंगे। और बहुत ही दिव्य शांति और आनंद के साथ ईश्वर अय्यर ने अपना देह त्यागा। तो इस तरह से आगमन हुआ था इस पृथ्वी पर भगवान नित्यानंद का, और ये थी उनके दिव्य नाम की कहानी। अपने अनुयायियों, अपने शिष्यों और अपने बच्चों के लिए वो परमात्मा गुरु स्वरूप में आए हम सब के लिए, हमें दिशा और सही रास्ता दिखाने के लिए, ताकि हम उनसे, उन परमात्मा से जुड़ अपना ये जीवन सार्थक कर सके। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद इस कहानी में भगवान नित्यानंद और मेरे साथ जुड़ने के लिए। मेरी प्रार्थना है कि आप सभी पर परमात्मा और भगवान नित्यानंद की असीम कृपा हमेशा बरसती रहे। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक करें और सबके साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें, क्योंकि भगवान नित्यानंद के बहुत सारे मज़ेदार किस्से हम आप सब तक इस माध्यम से लाते रहेंगे। आप सबसे मिलता हूँ अगले वीडियो में। जय भगवान नित्यानंद।